क्या मिलता है फ्री में? चीटोज के अंदर का टाजोज बाई वो बंद हो गया तूथपेस्ट के साथ बुरुष बंदर चाप तूथपेस्ट या फिर गोलगप्पे के साथ सूखा वो तो जनम सिद्ध अधिकार है पर और दो फूकतिया कपल्स हैं जिने फ्री में फीजी का साथ दिन 21 हॉरिबल नाइट्स का पैकेज मिला है इन्होंने कौन सा टूथपेस ख़िदा यार जिसमें ये मिल गया इन्हे बाई लगता है 21 नंबर वाला तो अनएम्पलॉइड विवान और सीया जिनोंने जनकपुरी के आगी की दिल्ली देखी नहीं है वो दोनों फिजी के बीच पे बिकनी पहन के नंगा नाच कर रहे है ची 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 यार विसे मुझे भी करना है तो ये इन दोनों की शादी की साल गिरा है तो बहुत सारे सीमक्स के बाद अगले दिन ये फीजी वासी आ के कहता है हेलो सार हैपी लवडे सार फ्री में जो आपने पेला आई मीन स्वारी खाया उसका फ्री राइड मिलेगा सार फिर फ्री में भोजन इन्विटेशन है आ जाओ 21 नंबर बीच पे सार तो पता नहीं इन्होंने कौन सा टूथ पेस्ट खरीदा था कि इन्हें इसमें फ्री में पानी में उड़ने वाला जहाज से 21 नंबर आईलेंड पे ले जाते हैं जहां इन्हें फ्री में सब मिल रहा है वाओ कितना प्यार है ना तो खान ही वो आदमी है जिसने ये फ्री का ट्रिप गिफ्ट दिया था बंदर चाप टूथ पेस्ट में और सिंस इनकी साल गिरा है तो ये अपने साथ माल पिलाने इने ले जाता है बोटल में यार ये अमीर लोग का ना कुछ भी समझ में नहाता पता नी क्या चूच ले इनके आपको पता है मेरे 80,000,000 सब्सक्राइबर्स हैं डाक ट्यूब पे अच्छा क्या करते हैं आप उस पे चलो देवियों और सजनों आपको रूल समझा देते हैं हम आपसे 8 सवाल पूछेंगे आपके जिन्दगी से रिलेटेड आपको सिर्फ सच बोलना है उसके बाद आपको मिलेगा रोडीज वाला टास्क अगर आपने 8 सवालों के सही जवाब दिये तो आपको मिलेंगे 21 करोट रुपे है है क्या म्यूजिक है तो देवी जी और सच्चन जी क्या आप खेलना चाहेंगे बता निए तो चलिए आपकी बीवी को करते हैं पास्टेज फिंगर्स पास्ट तो जब इंसान को फ्री में वेकेशन मिल गया फ्री में खाना मिल गया और अप फ्री में सवालों के जवाब देने पे 21 करोड भी मिल रहे है तो वो क्यों नहीं खेलेगा मैं तो इसके लिए एनी और योगी को गिरवी डाल के बैट जाओ इस गेम में तो फिर ये दोनों रेडी हैं तो मिस्टर खान इनसे इनकी बेसिक इनफॉर्मेशन मांगने के नाम पे कॉंट्रेक्ट साइन करवा लेता है दोनों के हाथ में कंगना पहनाता है और अपने कंदे कटे बालों को फ्लेक्स करके कहता है तो देवी जी और राजीव आपको खेलना है सच का सामना जहां आपको हाँ और नामे जवाव देना है और जूट कहने वाला हो जाएगा एलिमिन है तो दुनिया भर के नले बेरुजगार सूपर चैट देने के लिए अपनी मम्मी का क्रेडिट काड लेके बैठ गए हैं पहला सवाल एक करोड के लिए ये रहा तो मिस्टर विवान क्या आपने कभी भरे बजार में अपनी बीवी की ली है पपी पपी नहीं सारी जवाब अब आपका टास्क है आपको भरे बजार में राजीव चौक पे खड़े होके इनकी लेनी है पपी तो ये इने राजीव चौक पे ले जाते हैं और सीपी के बीच में छोड़ देते हैं और अब विवान की लेने में फट रही है पपी पर इसे याद आया 2003 की वो क्रिस्मस पार्टी जिसमें इसने सिया को रम पिलाई और उसका बम देखके इसकी लेने का मन किया पर उसके बॉबी बॉर्फरेंड के होते हुए ये ले नहीं पाया तो आज राजीव चौक पेस ने ले ली इसकी पपी तो अगले टास्क में क्या होगा नंगाओ के करो बाई स्पॉइलर मत दो यार तो इन्होंने पपी लेके इंटरनेट को दिखा के एक करोड जीत लिए क्या बात है और इन्हें लाइव में 1.2 मिलियन लोग सूपर चैट देने लगे पता नहीं यार हमें कम मिलेंगे बहुत खराब किस्मत है तो अगला सवाल देवी और सजनों दो करोड के लिए मजा आ गया मजा आ गया तो सिया जी क्या आपके पती आपको पूरी तरह से चाटते जानते हैं नहीं एक दोट क्या बुली हाँ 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 जूतिया गटगट और आप शायद वीगन भी हैं और पनीर के नाम पे टोफू खाती है येस तो आपका अगला टास्क है कि दो करोड के लिए आपको चिकन जींगा सैमन खाना है मिस्टर खान मेरी पतनी कट्टर वीगन है और वो दो करोड क्या दो सो करोड के लिए भी चिकन जींगा सैमन नहीं खा खा गई दो करोड वारा सुखंबेबी सुखंबाई नोर मैक्स साउंटीजर मैक्स यो यो बुरा बच्चन जी तो अगला सवाल मिस्टर शैतान के लिए क्या आपने कभी किसी को मैनुप्लेट किया है तो विवान को याद आया कि इसने सिया के बॉबी बोर्फरेंट को जा के बोला अरे यार बॉबी यार तेरी सिया की कल पार्टी में मैंने ले ली पपी प्रेक अप इनका हो गया तो मिस्टर विवान आपका टास्क है मुझे मैनुपलेट करो क्योंकि मेरे पास दौलत है शोहरत I mean I'm sorry wrong दौलत है शोहरत है थोड़े बाल नहीं है पर experience बहुत है तो मुझे मैनुपलेट करो यहां से वहां जाने के लिए सर उधर मैने रिखा कीची है अरे कहां पर कहां पर मा की कसम रेखा मैनुपलेट हो गया चूतिया बना दिया तिन करोड तो अगला सवाल चार करोड के लिए है है मा की कसम क्या म्यूजिक बनाया है तो मिस्टर विवान आप अपनी बीवी को बचाने के लिए अपने सबसे बड़े फियर फैक्टर को फेज कर सकते है तो हमने आपकी सिया का जिया जलाने के लिए इन्हें इस डबे में बंद कर दिया है जिसमें है सिर्फ चार मिनट पीस सेकंड की ऑक्सिजन आपका टास्क है कि आपको अपना बी पॉजिटिव होके कि तभी इसे याद आया अपना पास्ट कि कैसे ये कॉलेज में एक फर्स्ट येर के बच्चे पे प्रैंक के नाम पे लाल एशिन खून डाल देते थे पर इसे है बलड ओफोबिया पर अब क्या करें बीवी ओफोबिया भी रियल है ना नहीं बचाया तो साली चुडएल बनके मारीगी तो ये आदा लीटर ओ नेगिटिव निकालता है अपनी बी पॉजिटिव बीवी के लिए और उसे ये बचा लेता है स्टार करोड क्या कीजेगा इतने दंदराशी का विवान सर सम्राट एंड कॉर्परेशन बनाऊगा आप खुण से काफी डरते हैं पीरियड में तो भागी जाते होंगे मेम साब तो मिस्टर विवान क्या आपकी बीवी मेरे जैसी आई मिन जॉनी सिंस जैसी हो जाए तो भी क्या आप उन्हे इतना ही प्यार करोगे जितना अब आप मेरे से नफरत करने लगे हो भाया ब्यूची बहा नहीं अंदर होती है चाहे बाल हो या पच्छे ठीक है ठीक है अब कुछ नहीं बच्छेगा इनके बाल काट हो भाई चलो हमें नहीं कहलना तो चीटिंग करता है हम जा रहे हैं मम्मी बुला रहे हैं साथ बच गए तो भाई इसकी इनर ब्यूटी अब बहार आ गई ची कितनी गंदी लग रही हो तो अगला सवाल छे करोड का मास्टरपीस क्या म्यूजिक है बैंडचूट तो मिस्टर विवान क्या अपने अपनी बीवी को दी है रख के जिसको हम असान भाषा में घरेलू हिंसा यानि दोमेस्टिक वाइलन कहते हैं तो विवान को याद आया कि एक बार फाइनली इसका निशाना लगा था और ये बाप बनने वाला था पर सिया ने पपीता खा लिया और इसका बच्चा अबॉर्ट हो गया तो इसने अपनी बीवी को अकेले पपीता खाने के लिए रख के दे दिया मैंने डुमेस्टिक वाल इन बजाया था तो देवी जी आपका टास्क है आपको बारा सो डिबी वाले आवाज में इन्हें कस के देना है आप अगर इन्हें नहीं मानना चाहते तो आप क्विट मजाया सिया ये हमारे बारे में सब चानता है मुझ तो ये भी लगता है कि इसे पता है कि मैंने आज डेर में तुम्हारी पैंटी पैनी है और इसे ये भी पता है कि मुझे मजा रहा है अपनी ये लक्सकोजी चुपा लो वरना देख लेगा हराम जाता हाँ तो मिस्टर विवान क्या आपने किसी को बेये मतलब नुकसान पहुचाया है हाँ तो आपका अगला टास्क है आपको सरकार बनके एक गाड़ी को मुनावर फारुकी करना है तो ये एक गाड़ी की गान लगा देता है फीजी वाले बाहों से मस्ट पिटता है पर तभी ये वहां से भाग के एक पुलिस वाले के पास जाता है और उससे हेल्प मांगता है सर, सर बचाओ सर, बचाओ सर, बचाओ रैक के बोलन लाग रहा है पीजी मैं बोल, पीजी मैं पर खान के टट्टे इस पे नजर रख रहे है तो अबॉर्ट, हेल्प, अबॉर्ट मिस्टर विवान, आपने रूर तोड़ा है तो हमने आपकी बीवी दो एकलेर्स में बेच दी पर सिंस, हमारी ओडियंस ने भर के सुपर चैट में बोला है कि ए भाई, मैं आट एकलेर दूंगा मेरी दस, मेरी दोसो तो उस से पहले, हम डेरी मिल्क में मां जाएं उसे बचा लो तो इसकी बीवी को चांदनी बार में बेच दिया तो विवान, भगवान, ग्रैंट, कस्टिन से पावर्स लेके जाता है सिया को बचाने तो इसने सिया को बचा लिया क्या यार बचा लिया अब लाइब स्ट्रीम पे सब गंदी गाली दे रहे हैं सब बिनोत बिनोत कर रहे हैं साला दो सो एकलेर्स का नुकसान हो गया तो खेल काफी गौतम गंबीर मोड पे आ गया है इस खेल में सब को नुकसान हुआ है विवान का अधा लीटर ओ नेगटिव खून चला गया देवी जी के सारे बाल और मेरा आज रात का इंतजाम बड़े घाटे का दील ता है पर अब अगला सवाल साथ करोड के लिए अरे बस कर यार बहुत हुआ इतना भी बड़िया म्यूजिक नहीं है तो सिया जी ये दुनिया एक मेला है और क्या आपने कभी अपने पती का साथ छोड के किसी और का लिया केला है नहीं, कभी नहीं आपसोस, कलत उत्तार लुक फोर राज मल उत्तरा यह क्या मैं मम्मी वेजरिय है है जी? तो सिया जी, आपने रूल तोड़ा है और मेरे पास घोड़ा है, तो आपको मरना होगा नहीं, नहीं तो किसी और को मरना होगा तो मिस्टर खान, इन्हें बोट पे ले जाता है, विवान का दिल तूटा है, क्योंकि इसकी बीवी अब टकली है, I mean इसकी बीवी किसी और के साथ 9-11 के बीच में एक साथ 14 गर के आई है, तो अब ये क्या करे, वोट से इसे फेक दे या पैसे जीत ले तो मिस्टर खान, इन्हें एक प्राइवेट खान आइलेंड पे लिजाते हैं तो विवान, अगर सीया नहीं, तो ये लड़का सही, निकाल अपना घोड़ा, और मार दे इस साला बैड़ अकरम, मतलब, क्या? ये इसे जानता कैसे? तो प्लॉट ट्विस्ट की कहानी शुरू होती है, आज से 10 साल पहले, सीय और विवान दा लव स्टोरी शुरू होने के बाद जब ये और्गैजम पाने के लिए फ्रेशर्स को बुली करते थे और अकरम जो न्यू एडमिशन था, उसे इन्होंने बहुत बुली किया कभी थपड मार के, कभी इसके कमरे में घुसके, GM90 का पववा पिला के, सीडियां चड़वा के, सारी दारू उतरवा के, थपड पर थपड मार के और तो और इन्होंने ही इस पे Asian खून प्रैंक भी तो किया था, तो अकरम इतना डर गया, कि उसे हर वक्त anxiety attacks आने लगे, वो depression में जाने लगा, और वो हर वक्त डर के रहता था, तो फाइनली एक दिन, उसने हिम्मत करके decide किया, कि वो principal के पास जाके complain करेगा, उसके ऊपर हो खराब करेगा, रुक तेरी जट अभी खराब करता हूँ, तो इन्होंने अकरम के कपड़े उतार दिये, और उसके ट्रिमर से उसी के बाल काट दिये, और इस चीज़ का अकरम पे इतना गहरा असर पड़ा, कि उसने अपनी mental stability खो दी, और वो आज abnormal हो गया, और अब वो हर वक्त anxiety में रहता है, और नॉर्मल क्या होता है, वो तो अब उसे पता भी नहीं, उसकी जिन्दगी कुछ लोगों ने, अरे भाई, मजा की तो कर रहा था, के लिए खराब कर दी मेरा बेटा खुशी खुशी पढ़ने गया था, पर तुम लोगों ने उसे जिन्दगी से लड़ने पे मजबूर कर दिया, हर दिन मेरा बेटा मरता है, मैं चाहता थो तुम दोनों को अराम की मौत दे सकता था, पर इतनी असान मौत तुमें नहीं मिलनी चाहिए, आज मेरा टास्क खतम होता है, और तुम दोनों जीते हो ये कड़वा सच, जिसके साथ तुम्हें जिन्दगी पर जीना है, और जात में किस करोड़ भी, और कहानी खतम, तो इस कहानी से हमने क्या सीखा, कि हर साल कुछ लोग मज़े के लिए फ्रेशनस की रागिंग करते हैं, उन्हे बहुत परेशान भी कर डालते हैं, हर दिन उन्हें बुली करते हैं, तो अगर आपके साथ ऐसा कुछ लोग करते हैं, तो तुम्हें उसकी शिकायत किसी से करनी चाहिए, क्योंकि जितना तुम डरोगी, उतना वो तुम्हें दबाएंगे, और जितना तुम उठोगे, उतना वो हारेंगे एनी एक काना बजा दे भाई ऐसा कंटेंट अब क्यों नहीं बनता पागल हो गई है जन्ता शिट कॉंटेंट है बस हर जगा कंजा ये ब्लैक मेल करता इससे विवान डरता नहीं ये किसी का सगा पड़ी महनत से वीडियो बनाई हमने लाइक शेर सब्सक्राइब कर दो ना कभी नौन वैच बहरें कभी टकला ये करें कभी स्ट्रिप क्लम में जाके दिली मैट्रो ये करें गेम का मकसद ये नहीं कीन को फसाना है बड़ी जोजेंट लॉयल बस ये तुझको बताना है रे गेम मेरा स्केरी ये गेम मेरा कभी नौन वैच बहरें कभी टकला ये करें कभी स्ट्रिप क्लम में जाके दिली मैट्रो ये करें करें